छत्तीसगढ़ समेत 5 राज्यों के नतीजे आ गए हैं। वहीं बीजेपी ने छत्तीसगढ़ और राजस्थान और मध्य प्रदेश में ज़्यादातर बढ़त बनाए हुए अभी भी है। जो रुझान दिखा रहे हैं उसमें बीजेपी लगातार बढ़त बनाए हुए हैं। अगर हम छत्तीसगढ़ की बात करें तो छत्तीसगढ़ में भी बीजेपी लगातार अपनी बढ़त बनाए हुए हैं। हमारे साथ में ज़्यादा बात करने के लिए सांसद संतोष पांडेय जी हैं। सांसद जी, आप किस प्रकार से समझते हैं, क्या कारण है जो जिस प्रकार से जो सर्वे रिपोर्ट आई आप कांग्रेस को बढ़त ज़्यादातर सभी सर्वे रिपोर्ट में दिखा रही थी, लेकिन बीजेपी अब बढ़त बनाए हुए हैं, क्या कारण मानते हैं? अभी आचार्य कृष्ण ने एक बयान दिया है कि कांग्रेस सनातन विरोधी है, जब तक ये विरोध करेगी तब तक हारती रहेगी। आप क्या मानते हैं,
जितने एग्जिट पोल हैं और एग्जिट पोल के जितने पांडित्य जो दिखा रहे थे, जता रहे थे, ऐसे सब के आंकड़े फेल हो गए। किंतु हमको इसमें आश्चर्य नहीं था, हमारे पार्टी के बड़े पदाधिकारियों को, हाईकमान को आश्चर्य नहीं था। इस समय जो वर्क हुआ था, जो कैंपेन हुआ था, ग्राउंड लेवल पर जो काम हुआ था, हमको पूरा विश्वास था कि भारतीय जनता पार्टी का कमल खिलेगा। और आपने जिस प्रकार से कहा कि आचार्य कृष्णन ने जिस प्रकार से और सनातन का जो विरोध करेंगे वो इसी प्रकार से निपटेंगे। मैं इसमें एक लाइन जोड़ना चाहूँगा, सनातन का तो इन्होंने विरोध किया ही किया, ये विरोध भर करना अलग विषय होता है, किंतु जब वो दगा दे, धोखा दे, या और बहुत गंदी बात होती है। ये जिस प्रकार से कालनेमी रावण का सहयोग करने के लिए, कालनेमी जो राम नाम का लबादा पहन करके भगवान राम को जो धोखा देने का काम किया, वही काम भूपेश बघेल ने अभी इस चुनाव में किया। इन्होंने राम वनगमन की बात की, इन्होंने कौशल्या माता की बात की और भगवान
इसका कारण क्या मानते हैं? आप कह रहे हैं कि काम जो भूपेश बघेल ने किया है, लेकिन सबसे ज़्यादा देखा जाए तो जो बीजेपी काम करती थी, जिस प्रकार से राम मंदिर को बनाया, राम मंदिर के पथ पर चलना, अयोध्या की बात करें, अयोध्या में बीजेपी ने राम मंदिर बनाने की बात की, वो ही लगातार कांग्रेस कहती आई है कि हम राम को मानते हैं, हमारा ननिहाल है, हम उसको बढ़ावा दिया है। तो इसके पीछे का क्या कारण कहाँ मानते हैं?
नहीं तो भूपेश बघेल जी, आप राम को मानते हैं तो वहाँ इतने दिन तक ताला क्यों लगा रहा? और आपके कपिल सिब्बल बाबरी मस्जिद एक्शन कमेटी की ओर से वकालत क्यों करने गए थे? और उस समय विधि मंत्री भी थे, कांग्रेस के पदाधिकारी थे। जब आप राम को मानते हैं तो सोनिया गांधी ने राम के विरोध में बात क्यों की थी? इन्होंने तो राम को मानने से इन्होंने काल्पनिक कह दिया था, राम सेतु को मानने से इनकार कर दिया था। अब जब देखने लगे कि पूरे देश में सनातन की, राम नाम की और आध्यात्मिक हवा चल रही है, तो ये त्रिपुंड लगाने लगे राहुल गांधी जी, उनकी बहन भी गंगा में डुबकी लगाने लगी। हमको आपत्ति नहीं है उसमें, आपत्ति धोखा देने में है।
भारतीय जनता पार्टी ने 4-4 राज्यों को बर्खास्त, भाजपा के राज्य बर्खास्त हुए थे जब वहां ढांचा गिरा तो नुकसान सहने वाला, कष्ट सहने वाला, कार सेवकों की हत्या हुई, कार सेवा करने वाले, ये सब प्रकार का परिश्रम। और पहले दिन से स्वतंत्र भारत में धारा 370 खत्म करेंगे, भगवान राम की जन्मभूमि में मंदिर का निर्माण करेंगे और CA citizen amendment act में ये सब प्रकार का संशोधन करेंगे। ये हमारे मूल में है, ये इनके जैसे नहीं है कि एक चुनाव हार गए तो मैनिफेस्टो बदल दिए। हम जो बोलते हैं वो हमने किया। धारा 370, कश्मीर हमारा है, एक देश में दो विधान प्रधान निशान नहीं चलेगी, हमने उसको सिद्ध करके दिखाया।
क्या कारण मानते हैं आप, छत्तीसगढ़ नहीं बल्कि देश की पूरी राजनीति में नज़र रखते हैं, क्या कारण मानते हैं कांग्रेस का इस पर बैकफुट होना?
कांग्रेस, देखो, कांग्रेस इसीलिए सनातन की ओर थोड़ा सा उन्होंने दिखावा का काम किया। प्रियांक खड़गे, स्टालिन, इनके प्रियांक के पिता राष्ट्रीय अध्यक्ष इंडियन नेशनल कांग्रेस के खड़गे जी ने तो ये सब सनातन की बात इसीलिए शुरू किए, ये कदम पीछे हटाए और ये जो राम नाम राम नाम जपना चालू किए वोट लेने के लिए। कर्नाटक में इन्होंने सनातन का विरोध किया, छत्तीसगढ़ में ये, Madhya Pradesh में ये। Madhya Pradesh में तो कमलनाथ ने कहा कि ऐसे सनातन विरोधियों को आने की जरूरत नहीं है। तो ये जो है, ये दो रंगी नीति, ये दोनों तरफ चलने का काम ये कांग्रेस करती रही है, भाजपा नहीं करती।
छत्तीसगढ़ की बात करें तो छत्तीसगढ़ में कांग्रेस के कई बड़े चेहरे अभी पीछे चल रहे हैं। देखा जाए तो कई मंत्री भी पीछे चल रहे हैं, उप मुख्यमंत्री TS बाबा भी पीछे चल रहे हैं। किस प्रकार से देखते हैं बस्तर को भी और सरगुजा को भी?
वास्तव में केवल उप मुख्यमंत्री और मंत्री नहीं, बल्कि मुख्यमंत्री जी भी संघर्ष कर रहे हैं जीतने के लिए, बहुत ही कम वोटों से वो आगे हैं। तो ये जो फिजा जो बदली है, ये केवल ये 2-4 घंटे 2-4 दिन में नहीं बदली है, और इसलिए कोई इसके लिए कोई जवाबदार है तो इनके भ्रष्टाचार, इनकी विफलता, अत्याचार, बलात्कार जो इस क्षेत्र में हुए, आज इसके जो है एडिशनल सेक्रेटरी अंदर है जेल के अंदर, उनके अधीनस्थ काम करने वाले सबसे निकट के मुख्यमंत्री के IAS इसके अंदर है। तो चरम पर भ्रष्टाचार था। और इसके अलावा हमारा जो पूर्व का काम था, हमारा अभी का जो मैनिफेस्टो है, और साथ ही जो हमारे केंद्रीय नेताओं ने कैंपेनिंग किया, उसका ये परिणाम है कि कमल खिल रहा है।
एक आखिरी सवाल, छत्तीसगढ़ में बहुमत से आपकी सरकार बनती हुई दिखाई दे रही है, लेकिन सब सस्पेंस ये बना हुआ है अभी तक कि मुख्यमंत्री कौन होगा।
कहीं कोई सस्पेंस नहीं। जिस प्रकार से माननीय मोदी जी ने कहा कि आप लोग कमल को वोट दीजिए, मुझे देख करके वोट दीजिए, उन्हें देख करके वोट दिए हैं माननीय नरेंद्र मोदी जी को। और नरेंद्र मोदी जी हमारा हाई कमान पार्लियामेंट्री बोर्ड जो निर्णय लेगा वही बनेंगे, और निर्णय जो है सबके साथ बैठ करके लेते हैं।
साफ तौर पर उन्होंने कहा है कि जिस प्रकार से जो हाईकमान है वही अब निर्णय लेगा अगले मुख्यमंत्री का, लेकिन जिस प्रकार से जो कांग्रेस ने विरोध किया सनातन को, उसको लेकर कांग्रेस Madhya Pradesh, छत्तीसगढ़, राजस्थान में बिल्कुल साफ होती नजर हुए आ रही है। और वहीं छत्तीसगढ़ में एक बार हम बीजेपी की सरकार बनाने जा रहे हैं। कैमरामैन सौरभ के साथ सत्येंद्र शर्मा, पंजाब केसरी टीवी, छत्तीसगढ़।